Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा जो चैप्टर हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था एडवेंचर, उसकी समरी और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स। मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ इस चैप्टर के बारे में। इस चैप्टर में क्या है, इस चैप्टर ये चैप्टर प्रोफेसर गंगाधर पंत गायतोंडे के ऊपर बेस्ड है। वो एक लेक्चरर हैं, एक हिस्टोरियन है, यानी हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं। वो एक कार में बैठ के जा रहे थे और कहाँ जा रहे थे, बॉम्बे जा रहे थे आज़ाद मैदान में एक लेक्चर डिलीवर करने, और कौन सा अपना वन थाउजेंड लेक्चर डिलीवर करने जा रहे थे <clears throat> जिसका टॉपिक था what were the implications of catastrophe theory on the battle of Panipat. यानी कैटास्ट्रोफ थ्योरी नाम की जो थ्योरी है, इसके क्या इम्प्लीकेशंस, क्या असर पड़ेगा इसका बैटल ऑफ पानीपत पे। बैटल ऑफ पानीपत हमें सब, हम सबको पता है जो तीन बैटल्स हुए थे पानीपत के, और जो थर्ड बैटल हुआ था वो अफगान्स और मराठास के बीच में हुआ था। मराठास उसमें हार गए थे, अफगान्स जीत गए थे, और उसके बाद ब्रिटिशर्स का राज हो गया था इंडिया के ऊपर। तो जब उन जब उनका एक्सीडेंट हो जाता है और, और जब वो जा रहे होते हैं तो उनका रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है। किसका? गंगाधर पंत का। एक ट्रक से उनकी कार कोलाइड कर जाती है और उनका एक्सीडेंट हो जाता है, जिसकी वजह से वो दो दिन कोमा में चले जाते हैं। और जब दो दिन कोमा में जाते हैं, यानी कि वो एक पैरेलल वर्ल्ड में चले गए। एक तो उनके दिमाग में रियलिटी थी, एक तो रियलिटी में वो जी रहे थे जो कि क्या थी, जि, जिसमें हिस्ट्री उन्हें पता थी कि मराठास जो थे वो हार गए थे, अफगान्स जीत गए थे और उसके बाद ब्रिटिशर्स ने हिंदुस्तान पे राज किया था। ये रियलिटी थी, ये गंगाधर पंत, मुझे, आपको, हम सबको पता थी। लेकिन जब वो दो दिन कोमा में चले गए तो वो जब उनका एक्सीडेंट हुआ था ना, तो वो इसी बारे में सब सोच रहे थे, battle of Panipat, catastrophe theory, history, इन सब के बारे में काफ़ी कुछ सोच रहे थे। तो इसी वजह से जब उनका एक्सीडेंट हुआ तो जब वो कोमा में गए तो वो इसी बारे में सोचने लगे। दो दिन कोमा में एक वो समझो एक अलग वर्ल्ड में, एक पैरेलल वर्ल्ड, एक ख्याली वर्ल्ड में चले गए जो रियल वर्ल्ड से काफ़ी अलग होता है। उसमें उन्होंने क्या देखा, उसमें उन्होंने देखा कि ये जो बैटल ऑफ पानीपत मराठास और अफगान्स के बीच में हुआ था, ये अफगान्स जो थे वो जीत गए थे और अफगान्स जो थे वो हार गए थे और मराठास जीत गए थे, ये इन्होंने देखा। और जिसकी वजह से क्या हुआ, मराठास ने पूरे हमारे हिंदुस्तान पे राज किया। तो ये सब इन्होंने देखा और इसमें उन्होंने देखा कि कैसे इंडिया अलग है। इंडिया अलग कैसे, ये इंडिया जो था रियल वर्ल्ड वाला इंडिया, वो क्या था, वो स्लेव था, यानी गुलाम था ब्रिटिशर्स का। और वो जो पैरेलल वर्ल्ड, जो अपने माइंड में जो ख्याली वर्ल्ड था, उसमें उन्होंने क्या देखा कि जो हिंदुस्तान है वो स्लेव नहीं बना, यानी गुलाम नहीं बना ब्रिटिशर्स का, क्योंकि मराठास जीत गए थे। और बस इसी ख्याली वर्ल्ड में, इसी ख्याली दिमाग में, पैरेलल वर्ल्ड में बहुत सारी चीज़ें उनके साथ हुई। वो आज़ाद मैदान गए, वो लाइब्रेरी गए बॉम्बे में, वो एक हॉर्न बाय रोड गए, वहाँ पे उन्होंने वो सब चीज़ें देखी जो काफ़ी अलग हैं, जो रियलिटी से अलग थी। और ऐसा ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब जैसे फॉर एग्जांपल हम सोते हैं, हम कोई सपना देखते हैं, तो सपने में तो कुछ भी पॉसिबल है। सपने में आप ये भी देख सकते हो कि मैं फ्लाई कर रही हूँ, रियलिटी में तो ये पॉसिबल नहीं, बट सपना है, ड्रीम है, आप देख सकते हो, कुछ भी इमेजिन कर सकते हो। इसी तरह जब वो कोमा में थे और उनका माइंड एक्टिव था, कोमा में क्या होता है, एक वो सिचुएशन होती है कि जब आपकी बॉडी काम नहीं कर रही होती है, आपके हार्ट बीट्स चल रहे होते हैं, लेकिन आपका दिमाग एक्टिव होता है, आप अपने दिमाग में सब चीज़ें सोचते हो। तो एग्जैक्टली वो भी वो सोच रहे थे और वो अपना पूरा हिस्ट्री से रिलेटेड सोच रहे थे कि क्या क्या चेंजेस हुए। तो बस इसी चेंजेस को इन्वेस्टिगेट करने लगे वो। और उसके बाद क्या हुआ, सडनली क्या हुआ, एक वो आज़ाद मार्केट गए ना, आज़ाद मार्केट में सॉरी आज़ाद मैदान गए और वहाँ पे कोई लेक्चर ऑलरेडी चल रहा था। वो चेयर पर्सन की खाली चेयर पे जाके बैठ गए, जिसकी वजह से क्राउड बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गई और क्राउड ने गुस्से से उनको उतार के बाहर फेंक दिया, यानी कि स्टेज से उतार के नीचे फेंक दिया। और इसी झड़प में, क्राउड की जो झड़प वो देख रहे थे अपने इमेजिनेशन वर्ल्ड में, अपने पैरेलल वर्ल्ड में, इसी की वजह से क्या हुआ, इसी की वजह से उन वो कोमा से बाहर आ गए एकदम शॉकिंग पोजीशन में। और उन्होंने इस पूरे इंसिडेंट के बारे में राजेंद्र देशपांडे अपने फ्रेंड को बताया और उन्होंने उस, उस इस, इस पूरी चीज़ के बारे में जो भी इनके साथ हुआ कि एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड ट्रैवल कर गए, यानी रियलिटी में से कहाँ ट्रैवल करके चले गए, एक पैरेलल, एक अपने दिमागी ख्याली वर्ल्ड में कहीं चले गए। तो राजेंद्र ने उनको दो थ्योरी समझाई, कैटेस्ट्रोफ थ्योरी और दूसरी determinism of quantum theory. Catastrophe theory यानी कि वो थ्योरी कि अगर पूरी सिचुएशन में ज़रा सा भी चेंज होता है तो पूरी सिचुएशन चेंज हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे कैटेस्ट्रोफ थ्योरी ये थी कि पूरी सिचुएशन जिसमें कार में गंगाधर पंत गायतोंडे जा रहे थे, कार का एक्सीडेंट हुआ एकदम से और पूरी सिचुएशन बदल गई, वो कोमा में चले गए और एक डिफरेंट वर्ल्ड में चले गए। तो यहाँ इस तरीके से उन्होंने कैटेस्ट्रोफ थ्योरी को गंगाधर के प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताते हुए एक्सप्लेन किया। और दूसरी होती है क्वांटम थ्योरी। क्वांटम थ्योरी उन्होंने बताई राजेंद्र ने और ये बताया कि ये जो पूरी थ्योरी होती है ये इलेक्ट्रॉन्स पे बेस्ड होती है। जैसे न्यूक एक एटम इस दुनिया का सबसे छोटा पार्ट है, उसके अंदर न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के आसपास अलग अलग स्टेट्स होती हैं, अलग अलग ऐसे पाथ्स बने रहते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं, यानी न्यूक्लियस के चक्कर लगाते हैं। तो इसी तरीके से एक स्टेट से दूसरी स्टेट जब न्यूक्लियस में एक स्टेट से दूसरी स्टेट से जब इलेक्ट्रॉन ट्रैवल करता है तो वो अपनी कुछ रेडिएशन छोड़ता है, उसको हम कहते हैं पल्स ऑफ रेडिएशन। अब इसी चीज़ को गायतोंडे के प्रॉब्लम से उन्होंने कंपेयर किया और कहा कि वो जो इलेक्ट्रॉन है उसको उन्होंने कंपेयर किया गायतोंडे से और बोला कि ये जो इलेक्ट्रॉन है गायतोंडे जैसा है, वो क्या कर रहा है, वो इस एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में ट्रैवल कर गया। क्या कर गया, ट्रैवल कर गया, यानी कि रियलिटी से पैरेलल वर्ल्ड में कोमा में चले गया, फिर कोमा से वापस बाहर रियल वर्ल्ड में आ गया। तो एक इलेक्ट्रॉन के तौर पे उनको कंपेयर किया और उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऑल्सो जो ये सब प्रॉब्लम के उन्होंने सोल्यूशन बताए वो गायतोंडे ने एक्सेप्ट भी की एंड में कि ओके, पहले वो थोड़ा सा मना कर रहे थे, उनको एविडेंस दिखा रहे थे, प्रूफ दिखा रहे थे, लेकिन उन सब चीज़ों के भी क्लैरिफिकेशंस राजेंद्र ने दिए और at the end of the day Gaitonde ने उनके एक्सप्लेनेशंस को, उनके सोल्यूशंस को जो उन्होंने बताए थे उनको माना। अब जो हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है, चैप्टर स्टार्टिंग ऐसे होती है कि वो पूरा जो पैरेलल वर्ल्ड में, जहाँ से पैरेलल वर्ल्ड की जर्नी शुरू होती है, किसकी, गायतोंडे की, वो वो बताते हुए स्टार्ट करता है कि उसने कैसे किया। तो आइए Summary देखते हैं डिटेल में। Professor Gaitonde was travelling from Pune to Bombay. अब प्रोफेसर गायतोंडे पुणे से बॉम्बे ट्रैवल करके जा रहे हैं वाया जीजा माता एक्सप्रेस। जीजा माता एक्सप्रेस एक ट्रेन का नाम है। तो ये वो रियलिटी में नहीं जा रहे हैं, क्योंकि रियलिटी में तो वो कैसे गए थे, रियलिटी में वो पुणे से बॉम्बे लेक्चर देने जा रहे थे, लेकिन कार में जा रहे थे, कोमा में आ गए। तो यही सब चीज़ें उनके दिमाग में एक पैरेलल वर्ल्ड में आने लगी। तो अब जो वो चीज़ें हो रही हैं, ये सब चीज़ें हम किस में पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे कि उनके पैरेलल वर्ल्ड, उनके ख्याली दिमाग में क्या हुआ। तो ख्याली दिमाग में भी वो पुणे से बॉम्बे तो जा रहे थे, लेकिन कार से नहीं, अब वो जा रहे थे ट्रेन से। और कौन सी ट्रेन से? जीजा माता ट्रेन से। A train which was faster than Deccan Queen. एक दूसरी ट्रेन जिसका नाम डेक्कन क्वीन है, उससे ज़्यादा फास्ट है जीजा माता एक्सप्रेस चलती है, इसलिए वो जीजा माता एक्सप्रेस से जा रहे थे। As he was crossing towns and villages, he met a man named Khan Sahib who talked about his business and chatted about several things. तो जब वो ट्रेन में ही थे, यानी जब वो अपने इमेजिनेशन में ट्रेन से जा रहे थे, तो वो उन्हें रास्ते में एक और पैसेंजर मिलता है। कौन? खान साहिब नाम का एक और पैसेंजर जो उनके साथ उनकी ट्रेन में जा रहा है। उससे उनको बहुत, उससे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा बातचीत करी अपने बिजनेस के बारे में और इधर उधर की बहुत सारी बातें करी। और रास्ते में बहुत सारे टाउन्स भी आए, विलेजेस भी आए, ट्रेन के जो रूट चल रहा था उसमें। तो इसमें हम इसमें हम क्या समझ रहे हैं, इसमें हम समझ रहे हैं कि खान साहब कोई रियल रियल पर्सन नहीं है, कोई रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता, ये इनके ख्याली दिमाग में कोई एक ऐसे पर्सन आ गया है जो उनके साथ ट्रैवल कर रहा है ट्रेन में और बॉम्बे जा। They got off a Victoria Terminus station which was neat and clean. और फाइनली उनकी ट्रेन कहाँ जाके रुकती है? विक्टोरिया टर्मिनस स्टेशन में, जो कि बॉम्बे में है, जिसको आज के डेट में हम छत्रपति शिवाजी टर्मिनस के नाम से भी जानते हैं। तो इनकी ट्रेन फाइनली वहाँ पे रुकती है। It had British officers. अब ये जो ट्रेन यहाँ रुकी, यहाँ पे तो कौन रुक गया? यहाँ पे हमारे गंगाधर पंत गायतोंडे रुक गए। और जो खान साहिब थे उससे उनसे इन्होंने बातचीत में ये पूछा था कि आप कहाँ जाओगे, तो वो गए पेशावर। तो वो रात में, रात की फ्रंटियर मेल यानी फ्रंटियर मेल नाम की एक ट्रेन है जो वो सेंट्रल स्टेशन से पकड़ेंगे खान साहिब, वो उससे वहीं जाएंगे। कहाँ जाएंगे? अपना पेशावर जाएंगे। और अब यहाँ से जर्नी किसकी अकेले स्टार्ट होती है? गायतोंडे की। तो गायतोंडे छत्रपति शिवाजी टर्मिनल जिसको हम आज कहते हैं, और उस वक्त विक्टोरिया टर्मिनस पे पहुँचे। तो उन्हें जो पूरा जो स्टेशन था बहुत नीट एंड क्लीन दिखा। क्यों दिखा? क्योंकि वहाँ पे ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिश ऑफिसर्स थे, जो वो पूरी एरिया था वो ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में था। तो वहाँ पे उनको ब्रिटिश ऑफिसर्स दिखे, पारसीज दिखे, एंग्लो इंडियन स्टाफ दिखा। एंग्लो इंडियन स्टाफ यानी कि वो स्टाफ जो ब्रिटिश ब्रिटिशर्स और इंडिया में यहाँ पे अपना जॉब कर रहे हैं। He was confused as to how the East India Company was ruling the country, as according to his facts, they had fled away after the events of 1857. तो जब वो छत्रपति शिवाजी टर्मिनस यानी विक्टोरिया टर्मिनस पे उस ज़माने के आए तो उन्होंने एक बड़ी सी बिल्डिंग देखी, बहुत सुपर्ब फ्लरिशिंग बिल्डिंग थी जिसपे ईस्ट इंडिया कंपनी के हेडक्वार्टर्स का ऐसा नाम लिखा था। तो वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गई कि ये क्या पॉसिबल है, क्योंकि 1857 में एक रिवोल्ट हुआ था जिसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान छोड़ के जा चुकी थी। लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या देखा कि अभी भी उनके हेडक्वार्टर्स हैं, उनके ऑफिसेज हैं और उनकी बिल्डिंग है, और अभी भी यहाँ पे एंग्लो इंडियन से ब्रिटिशर्स हैं जो जॉब कर रहे हैं। पूरा ऐसा दिख रहा है कि जैसे मैं किसी इंग्लैंड में हूँ, यानी किसी ब्रिटिशर, ब्रिटिश कंट्री में हूँ। तो वो ये सब देख के बहुत कंफ्यूज हो गए और ये सोचने लगे कि जब 1857 के रिवोल्ट के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी जा चुकी है तो अभी कैसे पॉसिबल है कि यहाँ पर उनकी एक बिल्डिंग है। He went to the Hornby Road and noticed that the shops were different. He entered the Forbes building and inquired about Mr. Vinay Gaitonde, but as he checked by the receptionist, no such man had ever worked there. तो फिर यहाँ से स्टेशन के बाहर निकलने के जाने के बाद वो कहाँ गए, वो हॉर्नबाई रोड गए। ये एक रोड है, एक स्ट्रीट है जो बॉम्बे में है, ये वहाँ गए। तो इन्होंने देखा कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पे जितनी भी पहले शॉप्स हुआ करती थी, जितने भी डिपार्टमेंटल स्टोर्स हुआ करते थे, वो अब नहीं है, बल्कि उनकी जगह वो क्या दिख रहा है उनको, बैंक्स दिख रहे हैं। और कौन से बैंक्स, ब्रिटिशर्स के बैंक्स हैं, ब्रिटिशर्स के ऑफिस हैं, पूरा मार्केट अलग है और ऐसा लग रहा है कि वो किसी इंग्लैंड के किसी मार्केट में चल रहे हैं। फिर उसके बाद यहाँ से निकल के वो कहाँ गए, वो फॉर्ब्स की एक बिल्डिंग में गए और वहाँ पे उन्होंने एक इंग्लिश रिसेप्शनिस्ट से पूछा कि प्लीज़ मुझे बताइए कि विनय गायतोंडे हैं, मुझे उनसे मिलना है। उसने पूरी बुक्स चेक करी, अपने एम्प्लॉयज़ की लिस्ट चेक करी, हर ब्रांच में उसने कंफर्म किया कि मिस्टर विनय गायतोंडे हैं कि नहीं हैं। तो उन्होंने बोला कि नहीं है। तो वो इंग्लिश रिसेप्शनिस्ट क्या बोलती है मिस्टर गायतोंडे से, कहती है कि नहीं, इस नाम के पर्सन क्या यहाँ पे नहीं है और यहाँ पे क्या काम करते भी हैं कि नहीं करते हैं। तो यहाँ पे अब बहुत ज़्यादा शौक में आ जाते हैं। कौन, मिस्टर गंगाधर पंत गायतोंडे, क्योंकि विनय गायतोंडे कौन है, उनके बेटे हैं और वो इस बिल्डिंग में, इस ऑफिस में काम करते हैं। उसके बारे में उन्होंने पूछा, बोला वो यहाँ है ही नहीं। तो इसीलिए ऐसा बोला कि है ही नहीं, क्यों? क्योंकि ये जो हम स्टोरी पढ़ रहे हैं, जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं, एक बहुत बड़े चैप्टर का छोटा सा पार्ट है जिसको एज अ हम चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो उस जो पार्ट जो हमने नहीं पढ़ा है, जो इस चैप्टर में इंक्लूडेड नहीं है, उसमें ये बताया गया है कि भाई जो गंगाधर पंत है वो अपने ख्याली वर्ल्ड में, अपने पैरेलल वर्ल्ड में उसको पता चला कि मेरी डेथ हो गई है। फिर बहुत सारे इवेंट्स हुए जिसके बाद फॉलोड बाय ये इवेंट्स हुए कि यानी कि फिर वो रिसेप्शनिस्ट के पास गया अपने बेटे के बारे में पूछने, तो वहाँ पे उसको उसका बेटा भी नहीं मिला। तो फिर वो सोचता है कि अरे भाई जब मैं इस ख्याली वर्ल्ड में, इस इमेजिनरी वर्ल्ड में या ये पैरेलल वर्ल्ड जो मैं देख रहा हूँ कोमा में लेटे हुए अपने बेड पे, इसमें जब मैं ही पैदा नहीं हुआ हूँ तो मेरा बेटा कहाँ से आएगा। He went to the town hall and sat in the reading room. अब उसके बाद वो फोर्ब्स बिल्डिंग से निकल के कहाँ गए, वो टाउन हॉल की तरफ गए जहाँ पे एशियाटिक सोसाइटी करके एक बड़ी सी लाइब्रेरी है, उधर के रीडिंग रूम में वो गए। और क्यों गए, क्योंकि उन्हें वहाँ पे अब बहुत सारी हिस्ट्री की बुक्स निकालनी थी और पढ़ना था और अपना जो कन्फ्यूजन था कि ये क्यों अलग हो रहा है सब कुछ, हिस्ट्री क्यों मुझे अलग अलग दिख रही है, जो रियलिटी वाली हिस्ट्री है वो अलग है और जो मेरे पैरेलल माइंड में हिस्ट्री चल रही है वो अलग है। तो वो ये जानना चाहते थे कि ये दो हिस्ट्रीज़ में कहाँ चेंज आया है। तो ये कैसे पता चलेगा? ऑब्वियसली सारी हिस्ट्री की जो लिखी हुई बुक्स हैं वो रीड करेंगे तो पता चलेगा कि सच्चाई क्या है। He took 5 books related to the history and decided to go through them one by one and check how the facts had changed. He started investigating, investigating from period of Ashoka to the third battle of Panipat. तो उन्होंने उस लाइब्रेरी में जाके 5 वॉल्यूम्स ऑफ बुक्स ली, यानी पार्ट 1 पार्ट 2 ऐसे बहुत सारी हिस्ट्री की बुक्स ली और वॉल्यूम 1 से लेके वॉल्यूम 5 तक रीड करना स्टार्ट किया। फर्स्ट से फोर्थ वॉल्यूम तक सब कुछ सही था, जो अशोका से शुरू होता था, फिर चंद्रगुप्त मौर्य, फिर घो-, मोहम्मद घोरी आया, ऐसे करके जो सब आया सब रीड किया उन्होंने, वो सब बिल्कुल सही था, वो उनकी रियलिटी और पैरेलल वर्ल्ड की हिस्ट्री से मैच कर रहा था। फिर जब उन्होंने फिफ्थ, अ, वॉल्यूम पढ़ा, यानी जो फिफ्थ पार्ट पढ़ा था, वो बिल्कुल अलग था, उसमें काफ़ी सारे चेंजेस थे। एंड फॉर योर नॉलेज, ये पांचों पार्ट्स जो थे ये उन्होंने खुद ने लिखे थे। किन्होंने? मिस्टर गंगाधर प-, पंत गायतोंडे ने, क्योंकि वो एक हिस्टोरियन थे, एक लेक्चरर थे, तो उन्होंने कई सारी बुक्स भी लिखी थी। तो ये जो फिफ्थ पार्ट है, अब उसमें उनको काफ़ी चेंजेस दिखे। According to the fifth volume, यानी कि जो फिफ्थ पार्ट की जो बुक थी, Bhau Saheb Bachi Bhakar, he found out that Marathas had won the Battle of Panipat and spread their influence all over India after that. तो फिफ्थ वॉल्यूम में उन्हें पता चलता है कि भाई जो मराठास थे वो जीत गए थे थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, किससे? अफगान से। और कैसे जीत गए थे? ऐसे जीते थे कि जो उन मराठास के जो लीडर थे विश्वास राव, उनको बुलेट नहीं लगी, यानी बंदूक की गोली नहीं लगी, उनके कान के पास से निकल गई और वो बच गए। तो इस तरीके से मराठास जीत गए थे। लेकिन फिर भी उनको बहुत सारी चीज़ें बैटल के बारे में इस बुक में नहीं मिली, तो उन्होंने एक दूसरी बुक निकाली लाइब्रेरी से जिसका नाम है भाव साहेब भांची भाकर। ये एक मराठी बुक है, इसमें मराठास ने जितने भी बैटल्स, जितने भी युद्ध लड़ाइयाँ करी हैं, इसके बारे में डिटेल और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। फिर उन्होंने जब ये बुक पढ़ी तो इस बुक में भी एग्जैक्टली यही चीज़ आई कि भाई भाव साहेब, अ, की, अ, विश्वास राव जो मराठास के लीडर हैं वो जीत गए थे और फिर पूरे हिंदुस्तान पे उनका कंट्रोल हो गया था। जबकि रियलिटी, असलियत में जो मुझे आपको हम सबको जो हिस्ट्री पता है वो ये है कि भाव साहेब बाची भाकर, अ, से अलग है रियल हिस्ट्री, यानी कि जो विश्वास राव थे वो मारे गए थे, उनको गोली लग गई थी, बुलेट लग गई थी और वो मारे गए थे, जिसके बाद से ब्रिटिशर्स का राज हो गया था हिंदुस्तान पे। लेकिन उस बुक में भाव साहेब बाची भाकर में ये लिखा था कि वो बच गए थे और उसके बाद हिंदुस्तान पे उन्होंने राज किया। किन्होंने? मराठास ने। ब्रिटिशर्स ने आके हिंदुस्तान पे रूल नहीं किया।
He was confused that it was different from what he knew so far. After the victory, India was moved to the path of democracy. तो या उस बुक में भाव साहेब बाची बाकर में ये भी लिखा था कि रियलिटी में तो क्या हुआ था, हिंदुस्तान में किसने आके राज किया था, ब्रिटिशर्स ने। लेकिन भाव साहेब बाची बखर में ये लिखा था कि जब मराठास जीत गए तो उसके बाद काफ़ी टाइम तक उन्होंने राज किया, रूल किया पूरे इंडिया पे, लेकिन ट्वेंटियथ सेंचुरी के बाद ये पूरा ट्रांजिशन हुआ, यानी कि ये चेंज हुई, यानी जो किंगडम थी, जो राजाओं का राज था हिंदुस्तान में, वो चेंज होके किस पर आ गया था, डेमोक्रेसी पे। डेमोक्रेसी यानी कि अब गवर्नमेंट बनेगी, यानी लोग अपने लीडर को खुद इलेक्ट, इलेक्ट करेंगे, जैसे इलेक्शन प्रोसेस आज होता है। There were no longer any kings ruling and democratic parties had been set up. The professor started liking India as he kept reading further about it. It was different from the one he believed he saw. This country knew how to stand on its feet and was no longer slave under the white man. White man यानी कि ब्रिटिशर्स। तो जैसे जैसे, अ, जो राइटर हैं वो ये रीड कर रहे थे पूरी गंगाधर पंत गायतोंडे जो हैं, जो पूरी रीड कर रहे थे अपनी पूरी ये ब-, भाव साहेब बाची बकर की बुक, उसमें उनको ना इंडिया के लिए बहुत प्राउड फील हो रहा था। इसलिए प्राउड फील हो रहा था क्योंकि रियलिटी में जो हिस्ट्री है उसमें क्या हुआ था, वाइट मैन यानी ब्रिटिशर्स ने, गोरों ने इंडियन, इंडियंस पे राज किया और हमने 200 साल स्लेवरी करी यानी कि गुलामी करी उनकी। लेकिन ये इंडिया जिसमें मराठास जीत गए थे पैरेलल वर्ल्ड में, ख्याली वर्ल्ड में जिसमें वो बुक पढ़ रहे थे, उसमें इंडिया ने राज बल्कि राज किया, यानी खुद इंडियंस ने अपने ऊपर ही राज किया, यानी मराठास ने हिंदुस्तान पर राज किया, ब्रिटिशर्स ने आके हम पर राज नहीं किया। और जो पैरेलल वाला वर्ल्ड वाला इंडिया है, उस वर्ल्ड ने, उस इंडिया ने अपने पैरों पे खुद खड़े होना सीखा और कभी किसी की स्लेवरी नहीं करी, यानी गुलामी नहीं करी। तो इसलिए उनके मन में, गायतोंडे के मन में क्या आया, बहुत प्राउड की फीलिंग आई कि ये इंडिया कितना अच्छा है, खुद अपने पैरों पे खड़ा हुआ है, कभी किसी की गुलामी के भरोसे नहीं बैठा। As he was going through the book, the librarian told him to finish since they were closing the library. It was 8 o'clock. He asked about carrying the books with him as he would return the next morning and slipped the Bakhar book in his left pocket. So, उसके बाद जब से वो रीड कर रहे थे, सडनली रात के 8 बज गए और लाइब्रेरियन आए। उन्होंने बोला कि अब हमारा लाइब्रेरी क्लोज करने का टाइम है। उन्होंने लाइब्रेरियन से पूछा कि क्या मैं ये कुछ बुक्स रख लूँ अपने पास, तो उन्होंने एक बाखर की बुक चुपचाप से अपने राइट पॉकेट में रख ली और लाइब्रेरियन ने बोला कि अब आप कल आना क्योंकि कल सुबह मॉर्निंग में 8 बजे लाइब्रेरी फिर खुलेगी। ये बुक चुपचाप से वहाँ से लेके और कुछ नोट्स, कुछ पेजेस जो उन्होंने बनाए थे अपनी बुक रीड करते हुए, वो उन्होंने चुपचाप वहाँ से लेके निकल गए।
He checked in a guest house and his and had his dinner. He decided to walk towards Azad Maidan. फिर लाइब्रेरी से बाहर निकल के वो कहाँ गए? वो एक जगह अपना डिनर खाने गए। बहुत ही सिंपल, कम कॉस्टली, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव वाला डिनर नहीं खाया, थोड़ा सा उन्होंने डिनर लिया और एक गेस्ट हाउस लिया जहाँ पे वो स्टे कर रहे थे। अब उसके बाद डिनर विनर गेस्ट हाउस में चले गए, डिनर ले लिया। उसके बाद वो कहाँ गए? आज़ाद मैदान की तरफ गए। आज़ाद मैदान भी एक मैदान है जो बॉम्बे में है। और रियलिटी में भी जब गंगाधर पंत गायतोंडे कार से जा रहे थे बॉम्बे की तरफ, तो वो आज़ाद मैदान ही जा रहे थे अपनी क्या देने, अपनी स्पीच देने, अपना लेक्चर देने। तो इस पैरेलल वर्ल्ड में भी वो आज़ाद मैदान ही गए, लेकिन कैसे गए? घूमते फिरते पैदल पैदल चले गए। तो ये चेंजेस थे रियल वर्ल्ड में और उनके दिमागी ख्याली पैरेलल वर्ल्ड में। He noticed a large crowd of people going towards the pandal. A lecture was going on, but he noticed something unusual. The presidential chair was empty, the speaker was talking, and the crowd was continuously moving inside and outside. तो जब वहाँ वो आज़ाद मैदान पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे एक बहुत बड़ा सा सेमिनार होने वाला है, एक लेक्चर होने वाला है, एक पंडाल ऐसे टेंट जैसा लगा हुआ है, वहाँ पे बहुत सारा क्राउड बैठा हुआ है, सामने एक स्पीकर है, स्पीकर वो जो टॉपिक के बारे में कुछ कुछ बोल रहा है, और एक क्या रखी हुई है, प्रेसिडेंशियल चेयर, यानी कि वो चेयर जिस पे चेयर पर्सन या गेस्ट जो है, पूरी गेस्ट ऑफ ऑनर जो है पूरे स्पीच का, वो आके वहाँ बैठेंगे। तो उन्होंने देखा कि वो चेयर खाली पड़ी है और ये देख के वो बहुत ज़्यादा शॉक हुए। He could not control himself and moved towards the stage and sat on the chair. The crowd was shocked and started asking him to get up and move away. He tried to talk to them, but they started throwing several objects at him such as tomatoes, eggs, etc. तो वो गए फटाफट से और जाके उस चेयर पे बैठ गए। क्यों बैठे? क्योंकि गंगाधर पंत गायतोंडे ने 999 लेक्चर्स अपनी पूरी लाइफ में डिलीवर किए हैं, तो उनको बहुत हैबिट है और उनकी आदत है कि वो चेयर पर्सन की सीट पे जा, बार बार जाकर बैठें। तो अभी जब उनको खाली दिख रही थी तो उनको बहुत अजीब लग रहा था, तो बस वो उनकी आदत से मजबूर थे और जाके बैठ गए। क्राउड बहुत शौक हो गया। स्पीकर एकदम मिड सेंटेंस में बीच में बोलते बोलते रुक गया कि एकदम कौन आके बैठ गया चेयर पे। क्राउड ने उनको बोला कि आप नीचे उतरो, तो उन्होंने नहीं मानी उनकी बात और माइक उठा के अपने व्यूज़, अपने, अपने जो थॉट्स हैं वो एक्सप्रेस करने लग गए। क्राउड बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई और उनको उतरने को बोला कि आप उतरो, ये चेयर सिंबॉलिक है, यानी कि हम यहाँ पे किसी चेयर पर्सन को नहीं बिठाते हैं, हम सिर्फ एक चेयर रखते हैं और मानते हैं कि यहाँ पे भाई कोई चेयर पर्सन बैठा है, क्योंकि हम बहुत बोर हो गए हैं, हमें नहीं सुनना चेयर पर्सन के लंबे लंबे इंट्रोडक्शंस और स्पीचेस और कहानियाँ, हमें नहीं सुनना, हम तो सिर्फ स्पीकर को सुनेंगे। लेकिन फिर भी गंगाधर पंत ने उनकी बात नहीं मानी, कंटिन्यूसली बात करते रहे और क्राउड बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गया और उनके ऊपर अंडे, टमाटर, जो भी उन्हें सामान ऑब्जेक्ट्स दिख रहे थे उनके ऊपर फेंकने लग गए।
Soon the crowd moved towards him to push him away and he was nowhere to be seen. तब भी वो नहीं माने और बोलते रहे और इतनी अनफ्रेंडली ऑडियंस को उन्होंने ब्रेवली बहुत ज़्यादा फेस किया, लेकिन नहीं माने तब भी वो, तो क्राउड गुस्से में आ गए, उनको उठाया इतना सारा लोगों ने और उठा के स्टेज से नीचे फेंक दिया और हटा दिया, और इतनी सारी भीड़ में वो दिखे भी नहीं कि कहाँ चले गए। Next he woke up in a hospital bed and saw Rajendra in front of him. अब, अब तक हमने यहाँ तक जो भी समरी पढ़ी उस समरी में ये था कि जो पैरेलल वर्ल्ड यानी कि जो दिमाग में इमेजिनरी ख्याली वर्ल्ड था उसमें क्या हुआ वो हमने पढ़ा। अब ये जो क्राउड, ये जो भीड़ से उनकी झड़प हुई है पैरेलल वर्ल्ड में, एकदम से वो कोमा से बाहर उठ गए, क्योंकि होता है ना कभी हम ऐसा कोई सपना देखते हैं और एकदम से ऐसे उठ जाते हैं, एग्जैक्टली उनके साथ भी हुआ है। तो जो उनकी भीड़ में झड़प हुई, भीड़ ने उनको उठाया, स्टेज से नीचे पटक दिया, तो ये सब जो भी उनके साथ हुआ इस वजह से वो कोमा से दो दिन बाद बाहर आ गए। और जब वो नींद में से अपने कोमा में से, नींद नहीं सॉरी कोमा में से जब बाहर उठे तो उन्होंने क्या नोटिस किया कि वो कहाँ पर है, एक हॉस्पिटल के बेड पे लेटे हुए हैं और उनका फ्रेंड राजेंद्र उनके सामने खड़ा है। He narrated the whole sequence of events that took place and Rajendra listened to him amazed. तो अब जब वो कोमा से बाहर आए तो उन्होंने पूरी चीज़ के बारे में जो उनके साथ दिमाग में ख्यालों में जो हुआ वो राजेंद्र को बताया और राजेंद्र अमेज हो गया, यानी एकदम शॉक हो गया कि अरे ये कैसे पॉसिबल है। The professor was confused as to where he was and if he had been in a coma for the past two days. What was the experience he just had? Was it real or not? तो जो प्रोफेसर गायतोंडे हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गए कि ये क्या हुआ उनके साथ, कि एकदम से वो दो दिन तक उन्हें ऐसा लगा कि वो दो दिन कहीं और है, वो थे तो वहीं पर कोमा में थे, पर उनका दिमाग कहीं कहीं किसी दूसरे वर्ल्ड में ट्रैवल कर रहा था। तो उन्होंने राजेंद्र से पूछा कि मेरे साथ ये क्या हो रहा है, क्या ये रियल है कि ये, ये कुछ मेरा इमेजिनेशन है या मेरा कुछ ख्याल है जो मुझे परेशान कर रहा है, ये क्या है, उन्हें समझ में नहीं आ रहा था, वो कंफ्यूज हो गए थे। राजेंद्र एक्सप्लेन, तो राजेंद्र ने उन्हें कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करी that it happened because of two theories, catastrophe theory and lack of determination of quantum theory. तो, अ, राजेंद्र ने उनको एक्सप्लेन किया कि ये जो तुम्हारे साथ हुआ कि तुम रियल वर्ल्ड से एक ख्याली, एक पैरेलल वर्ल्ड में, इमेजिनेशन वाले वर्ल्ड में चले गए हो, ये एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में तुमने ट्रैवल किया है, ये बेस्ड है दो साइंटिफिक थ्योरीज पे। पहली थ्योरी है कैटास्ट्रोफ थ्योरी और दूसरी थ्योरी है determinism in quantum theory. Catastrophe theory अब क्या स्टेट करती है ये पढ़ते हैं। तो catastrophe theory states that a small change in any situation can result in a shift in behaviour. In reality, the Marathas lost their leader Bhausaheb and Vishwasrao and hence they lost the battle.
तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे उसको वो कैटेस्ट्रोफ थ्योरी के माध्यम से एक्सप्लेन कर रहे हैं कि तुम्हारी लाइफ में जो ये इंसिडेंट हुआ वो कैसे हुआ। तो कैटेस्ट्रोफ थ्योरी का मतलब होता है कि आपकी नॉर्मल लाइफ चल रही है और नॉर्मल लाइफ में एक छोटा सा चेंज हुआ और उस चेंज ऐसा इतना खतरनाक, इतना डिजास्ट्रस चेंज हुआ कि पूरी सिचुएशन बदल गई आपकी लाइफ की। उसे हम कहते हैं कैटेस्ट्रोफ या कैटेस्ट्रोफिक थ्योरी। तो गायतोंडे के लाइफ में क्या हुआ, गायतोंडे के लाइफ में कैटेस्ट्रोफ क्या था, जब वो एक्सीडेंट उनको हुआ तो एकदम से वो नॉर्मल जा रहे थे, एक्सीडेंट हुआ और उसकी वजह से ये उनकी पूरी सिचुएशन बदल गई। यानी कि ये जो एक्सीडेंट था ये कैटेस्ट्रोफ था, ये डिजास्ट्रस चीज़ हुई थी जिसकी वजह से वो कोमा में चले गए, वो एक डिफरेंट वर्ल्ड में चले गए और डिफरेंट वर्ल्ड में जाके उन्होंने देखा कि जो मराठास थे वो बैटल जीत गए थे, जबकि रियलिटी में वो हार गए थे। But professor saw that the bullet missed and Vishwas Rao was not dead. तो हुआ क्या, रियलिटी में गायतोंडे ने क्या देखा, गायतोंडे और को क्या पता था कि जो बुलेट था वो विश्वास राव, बुलेट कौन सा बुलेट, जो सामने अफगान्स ने जो बुलेट मारा था विश्वास राव को, जो लीडर थे मराठास के, उनको जो मारा था तो वो बुलेट उनको लग गई थी और मराठास के जो लीडर थे विश्वास राव वो मारे गए थे और मराठास ने हार लिया था। लेकिन अपने पैरेलल वर्ल्ड में, अपने इमेजिनेशन वाले वर्ल्ड में, ख्याली वर्ल्ड में उन्होंने ये देखा कि जो बुलेट आई थी, ये जो बंदूक की गोली लगी थी वो उनके कान से थोड़ा सा पास होकर निकल गई थी, पास से निकल गई थी और वो बच गए थे। और इसी तरह मराठास जीत गए थे और विश्वास राव वॉज नॉट डेड, मारे नहीं गए थे। Professor then showed him the torn page of the Bhakar book that he had in his pocket. Rajendra read it carefully and told him that realities can be different for different people. What he thought had happened is a catastrophic experience. तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जब कैटास्ट्रोफ एक्सपीरियंस उन्होंने पूरा बताया अपना, यानी जो डिजास्टर्स एक्सपीरियंस मिस्टर, प्रोफेसर गायतोंडे ने जो बताया किसको, राजेंद्र अपने फ्रेंड को, उसको उन्होंने एक चीज़ और दिखाई, एक एविडेंस, एक प्रूफ दिखाया। जैसे कि उन्होंने लाइब्रेरी में क्या किया था, उन्होंने लाइब्रेरी से वो भाकर की बुक उठा ली थी और उसमें से कुछ फटे हुए पेजेस थे वो उन्होंने उठा लिए थे। तो उन्होंने वही सब पेजेस भी उन्हें दिखाए कि देखो तुम ये मत सोचो कि मैं कुछ इमेजिनेशन, कुछ, अ, ख्याली तुम्हें कहानी बता रहा हूँ, कुछ मनगढ़ंत कहानी बता रहा हूँ, मनगढ़ंत कहानी नहीं बता रहा हूँ, मेरे पास एविडेंस है, यानी मेरे पास वो भाकर की जो बुक है उसका एक फटा हुआ पेज है मेरे पास जिसमें पूरा लिखा हुआ है कि जो विश्वास राव थे वो मारे नहीं गए थे और मराठास जीत गए थे। अब ये देखकर बहुत ज़्यादा शौक हो गए राजेंद्र एंड उन्होंने बोला कि अच्छा ऐसा है। उन्होंने पूरा उसको रीड किया और फिर सम-, समझाया कि देखो ये जो तुम्हारे साथ हुआ है ना, ये एक कैटेस्ट्रोफिक एक्सपीरियंस है, यानी कि ये वो ही, ये जो पेजेस हैं ये वही पेजेस हैं जो, जो तुम्हारी, अ, जब तुम कार से जा रहे थे तो क्या हो रहा था, तुम्हारे हाथ में कुछ लिस्ट थी, आपके हाथ में वो पूरा लेक्चर लिखा हुआ था जो आप डिलीवर करने वाले थे आज़ाद मैदान में। तो ये वो ही है, ये आपके साथ कैटास्ट्रॉफिक एक्सपीरियंस हुआ। आपको ऐसा लग रहा है कि मैं वहाँ से ये पेज फाड़ के लाया हूँ, ये वो पेज नहीं है, बल्कि ये वो पेज है जब आप कार से जा रहे थे रियलिटी में, रियल वर्ल्ड में, तो आपने अपनी जो लेक्चर की स्पीच लिखी थी वो है ये। तो एग्जैक्टली ये वही पेज है। और डिफरेंट पीपल, अलग अलग लोग अलग अलग वर्ल्ड में जा सकते हैं, यानी कि एक टाइम में आप एक वर्ल्ड में हो, रियल वर्ल्ड में, हो सकता है आप कोमा में चले गए, एक दूसरे वर्ल्ड में चले गए, तो एक ही इंसान दो अलग अलग वर्ल्ड में जा सकता है। Rajendra told him that in the case of electrons one can not predict which path the electron takes at a point of time. He told him that it is the lack of determinism, uh, determinism in the quantum theory and explained him what it meant. तो अब कैटास्ट्रोफिक एक्सपीरियंस के बाद, कैटास्ट्रोफ थ्योरी के बाद, डिटर्मिनिज्म इन क्वांटम थ्योरी नाम की दूसरी साइंटिफिक थ्योरी राजेंद्र एक्सप्लेन करते हैं किसको, मिस्टर गायतोंडे को। वो क्या बोलते हैं कि इस दुनिया का सबसे छोटा यूनिट क्या होता है, एटम। और एटम में क्या होता है, एटम में उसके अंदर होता है एक न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के आसपास स्टेट्स होती हैं, ऐसे स्टेट्स यानी कि ऐसे ये जो सर्कल्स हैं इनको स्टेट्स बोला गया है। और इसमें क्या होते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं, न्यूट्रॉन्स होते हैं। अब आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये थ्योरी गायतोंडे के एक्सपीरियंस से कैसे मैच हो रही है, कैसे उसको उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करिए, बस ये समझना है। तो इन पूरी स्टेट्स में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जैसे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हो गया, मान लो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ हो गया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ हो गया, इस इलेक्ट्रॉन में मान लो तीन है, इस इलेक्ट्रॉन में कोई है ही नहीं, इस स्टेट में मान लो कोई इलेक्ट्रॉन है ही नहीं। तो यहाँ पे वो क्या बोल रहे हैं कि ये जो न्यूक्लियस है, ये क्या है, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के आसपास अलग अलग स्टेट्स और अलग अलग इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाते हैं, यानी हाई फ्रीक्वेंसी वाली स्टेट से लो फ्रीक्वेंसी वाली स्टेट में या लो फ्रीक्वेंसी से हाई फ्रीक्वेंसी वाली स्टेट में इंटरचेंज करते हैं, यानी कि ट्रांजिशन करते हैं, जिसकी वजह से पल्स ऑफ रेडिएशन यानी कि कुछ एनर्जी इनकी लूज होती है। तो वो गायतोंडे को क्या कर रहे हैं कि आप ही एक इलेक्ट्रॉन जैसे हो, उसको समझाना चाहते हैं कि you are like an electron, आप उस इलेक्ट्रॉन जैसे हो जो एक स्टेट से दूसरे स्टेट गया, यानी कि एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में ट्रैवल कर गया। तो इसी के थ्रू, इसी क्वांटम थ्योरी के थ्रू वो उसका एक्सपीरियंस समझा रहे हैं। In one world the electrons may be different, may be found here and in the another it may be found in another place, but in the third world it may be at a different location. तो वो ये चीज़ समझा रहे हैं कि एक वर्ल्ड में इलेक्ट्रॉन किसी अलग पोजीशन पे हो सकता है और दूसरे वर्ल्ड में इलेक्ट्रॉन किसी अलग पोजीशन पे हो सकता है। तो कौन सा इलेक्ट्रॉन कहाँ होगा, किस स्टेट में, यानी किस वर्ल्ड में होगा, ये प्रिडिक्ट किया नहीं जा सकता। अगर सब कुछ पता होगा, पूरी इसके बारे में हर हर चीज़ हमें पता है, लेकिन फिर भी हम ये नहीं बता सकते कि इलेक्ट्रॉन कहाँ होगा किस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे, हम उसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो एग्जैक्टली गायतोंडे की लाइफ में भी यही हुआ कि आपका हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते थे कि आपका एक्सीडेंट हो जाएगा और आप एक रियल वर्ल्ड से एक इमेजिनरी वर्ल्ड में पहुंच जाओगे, तो ये प्रिडिक्शन वॉज इम्पॉसिबल। तो ऐसा हो सकता है कि अगर आपके साथ कोई एक घटना हो गई है, कोई इंसिडेंस ऐसा हो गया जिसकी वजह से आप रियल वर्ल्ड से किसी दूसरे वर्ल्ड में चले गए हो, तो वो हो सकता है पॉसिबल। और एक इलेक्ट्रॉन इस वर्ल्ड में यहाँ है, किसी दूसरे वर्ल्ड में वहाँ है, हो सकता है कि आप कभी सपने में चले गए और आप हो सकता है कि अशोका के टाइम चले गए फॉर एग्जाम्पल, तो आप किसी दूसरी जगह होंगे, तो वो इलेक्ट्रॉन्स को कंपेयर कर रहे हैं गायतोंडे से। Once the observer knows about the current, uh, correct placing of the electrons in every world, it might happen that an alternative world exists at the same time. तो एक बार ऑब्जर्वर को, ऑब्जर्वर यानी वो जो देख रहा है आपको और आपकी प्रॉब्लम को समझ रहा है, एक बार उसे पता चल जाएगा कि आप किस वर्ल्ड में हो, तो आप, आपका इलेक्ट्रॉन किस स्टेट में है, तो वो बता सकते हैं कि आप कौन से वर्ल्ड में हो, और एक टाइम पे अलग-अलग वर्ल्ड्स एग्जिस्ट कर सकते हैं। Hence the professor was in two different worlds at the present time. तो एक ही टाइम पे वो जो प्रोफेसर थे वो अलग-अलग वर्ल्ड्स में थे, यानी कि वो थे तो यहीं पे रियल वर्ल्ड में, लेकिन रियल वर्ल्ड में होते हुए एक अपने इमेजिनरी पैरेलल वर्ल्ड में कहीं और थे। वो ना तो पास्ट में थे, वो ना तो फ्यूचर में, वो प्रेजेंट में एक ही जगह रह के दो अलग-अलग वर्ल्ड्स में घूम के आए, यानी कि एक्सपीरियंस करके आए। He had real life experiences and alternative reality and he came back from another world. तो वो रियल वर्ल्ड में ही थे, उनका एक्सीडेंट हुआ, कोमा में चले गए और एक पैरेलल वर्ल्ड में चले गए, और वो सब एक्सपीरियंस करके वापस रियल वर्ल्ड में आ गए, यानी कोमा से बाहर आ गए थे। The professor wanted to know why he was in the, uh, he was the one to make the transition. Transition यानी कि चेंज। तो प्रोफेसर को ये जानना था कि ये चेंज उनके साथ क्यों किया, यानी कि उन्होंने एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में ट्रांजिट करके, ट्रैवल करके क्यों गए। तो Rajendra told him that at the time of collision with the truck, the professor was thinking about the catastrophe theory and its role on the war. He was also thinking about the Battle of Panipat at the moment. So the neurons in his brain acted as a trigger and made the transition. तो ये जो चेंज वाला क्वेश्चन था गायतोंडे के माइंड में कि मैं क्यों एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड ट्रैवल करके गया, तो राजेंद्र ने इसका एक्सप्लेनेशन दिया कि जब आपका ट्रक से कोलिजन हो रहा था, जब एक्सीडेंट होने वाला था, उसी वक्त आप ये सोच रहे थे कि ये जो, अ, कैटास्ट्रोफ थ्योरी है इसका क्या इम्प्लीकेशंस होंगे बैटल ऑफ पानीपत के, अ, के ऊपर। तो आप wars, Panipat, battle of Panipat, catastrophe theory ये सब सोच रहे थे क्योंकि यही आपका टॉपिक था आने वाले लेक्चर के लिए, और आपका सडनली एक्सीडेंट हो गया। इसी वली, इसी वजह से आप कोमा में जब गए तो आपके दिमाग में वो ख्याल रह गए और आप उन्हीं ख्यालों में घूमते रह गए, अलग-अलग चीज़ें इमेजिन करी आपने, हिस्ट्री आपको कुछ और दिखने लगी। तो यही वो रीज़न है।
और जो न्यूरॉन्स, न्यूरॉन्स क्या होते हैं? न्यूरॉन्स यानी कि वो सारे सेल्स आपकी बॉडी में जो आपके ब्रेन और नर्व्स तक मैसेजेस पहुंचाते हैं, सिग्नल्स पहुंचाते हैं। तो उसी वक्त आपके जो न्यूरॉन्स थे, आपके दिमाग में जो ये, ये सेल्स थे आपके ब्रेन में, उन्होंने ट्रिगर किया, यानी ये कॉज हुआ, इन्हीं की वजह से ये ट्रांजिशन हुआ, उन्होंने सिग्नल्स भेजे तो आप कोमा में जाने के बाद इस स्टेट में पहुंचे। The professor was in that alternative world for the last two days. और इसी वजह से जब वो कोमा में चले गए दो दिन के लिए, तो इसी कोमा वाले वर्ल्ड में, इसी इमेजिनरी वाले वर्ल्ड में, पैरेलल वर्ल्ड में वो दो दिन तक घूमते रहे। पहला दिन जब वो, अ, पुणे से लेके बॉम्बे तक ट्रैवल करके गए, और दूसरा दिन जब वो लाइब्रेरी, अ, लाइब्रेरी गए, आज़ाद मैदान गए, ये सब चीज़ें। ओके, अब हम डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के कुछ important question and answers. So let's begin. First question, state whether the statements are true और फॉल्स। यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, आपको बताना है कि वो ट्रू यानी सही है या फॉल्स यानी कि गलत है। The story is an account of real events. ये जो भी हमने पूरी स्टोरी पढ़ी ये असलियत में हुआ है, सच में गंगाधर पाई, गाय, अ, गायतोंडे थे और उनके साथ इस तरीके से हुआ, तो फॉल्स, जी नहीं, ये एक फिक्शन है यानी कि एक इमेजिनेशन पे बेस्ड स्टोरी है। The story hinges on a particular historical event. ये जो स्टोरी है एक पर्टिकुलर, एक ही हिस्टोरिकल इवेंट के बारे में हिंज कर रही है, यानी कि इसी के ऊपर, अ, प्रेशराइज कर रही है, बता रही है। तो येस, वो सिर्फ एक ही इन, इन, अ, अ, इवेंट के बारे में बता रही है जो था बैटल ऑफ पानीपत में, जिस, जिसमें जो मराठास थे वो जीत गए थे और अफगान्स हार गए थे उनके पैरेलल वर्ल्ड में, तो उसी पे चल रहा था सब। Rajendra Deshpande was a historian? No, he was not a historian. वो सिर्फ एक फ्रेंड था। किसका? प्रोफेसर गंगाधर गा-, अ, गायतोंडे का। और वो साइंस पे आई गेस इतनी सारी चीज़ें और थ्योरीज बता रहा था, तो वो आई गेस एक साइंस के प्रोफेसर होंगे। The places mention in the story are all imaginary. जितनी भी प्लेसेस स्टोरी में मेंशन हुई वो इमेजिनरी है, तो फॉल्स, जी नहीं। आज़ाद मैदान एग्जिस्ट करता है बॉम्बे में, एशियाटिक सोसाइटी लाइब्रेरी है, टाउन हॉल है, हॉर्न बाय रोड है, ये सब चीज़ें रियल में बॉम्बे में एग्जिस्ट करती हैं। The story tries to relate history to science. ये स्टोरी जो है हिस्ट्री को साइंस से रिलेट करने की यानी जोड़ने की कोशिश करी, तो yes, battle of Panipat, quantum theory, catastrophe theory, ये सब चीज़ें एक दूसरे से रिलेट करने की कोशिश करी गई, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। Briefly explain the following statements from the text. अब यहाँ पे आपको कुछ टेक्स्ट में से कुछ स्टेटमेंट्स दिए जाएंगे और आपको वो एक्सप्लेन करना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है, you neither travel to the past nor to the future, you were in the present experiencing a different world. तो ना तो आप पास्ट में थे ना तो आप फ्यूचर में थे, आप तो प्रेजेंट में ही थे, लेकिन एक अलग वर्ल्ड एक्सपीरियंस कर रहे थे। तो ये जो स्टेटमेंट है ये किसने बताया? ये बोला था राजेंद्र ने। किसको? गायतोंडे को। तो क्या अब देखते हैं। This statement was said by Rajendra to Professor Gaitonde as he made a transition. उन्होंने एक ट्रांजिशन किया यानी कि एक चेंज किया प्रोफेसर गायतोंडे ने from one world to another, यानी रियल वर्ल्ड से पैरेलल वर्ल्ड में।
He had a real life experience for 2 days in an alternative reality. और 2 दिन के ये उनका एक्सपीरियंस किया, क्योंकि वो 2 दिन कोमा में थे तो 2 दिन एग्जैक्टली उन्होंने वो सब पैरेलल वर्ल्ड में एक्सपीरियंस किया। He neither traveled to the past nor to the future, he was in the present all time. तो ना तो वो किसी पास्ट में चले गए थे, ना तो किसी फ्यूचर में गए थे, वो प्रेजेंट में ही थे। वो वहीं पे हॉस्पिटल के बेड पे लेटे हुए थे, कोमा में थे और लेटे लेटे वहीं इसी प्रेजेंट सिचुएशन में अपने माइंड में कहीं और ट्रैवल कर रहे थे किसी और वर्ल्ड में, तो वो प्रेजेंट में ही थे। You have passed through a fantastic experience और मोर करेक्टली अ कैटास्ट्रोफिक एक्सपीरियंस। तो आप एक बहुत फैंटास्टिक एक्सपीरियंस को क्रॉस करके आए हो, या उसे कहें तो आप एक कैटास्ट्रोफिक एक्सपीरियंस करके आए हो। तो अगेन ये राजेंद्र ने किसको कहा? प्रोफेसर गायतोंडे को। तो this statement was said by Rajendra to Professor Gaitonde when he was hit by the truck. He was thinking about catastrophe theory and its role in the war. तो जब कैट-, अ, गंगाधर पंत गायतोंडे का एक्सीडेंट हुआ था और वो उनका ट्रक से कॉलिजन यानी एक्सीडेंट हुआ था, तो उस मोमेंट में वो यही सोच रहे थे कि कैटास्ट्रोफ थ्योरी के क्या इम्प्लीकेशंस होते हैं वॉर पे। He was unconscious in the hospital for next 2 days और उसके बाद वो अगले 2 दिन तक अनकॉन्शियस यानी कोमा में थे और हॉस्पिटल में ही थे। He was in an alternative world having a real life experience. तो वो एक ऑल्टरनेटिव वर्ल्ड में थे, यानी जब वो ये सब चीज़ें सोच रहे थे, जब एक्सीडेंट के टाइम ये सब चीज़ें सोच रहे थे, तो क्या हुआ, उनके एक छोटा सा चेंज हुआ, एक्सीडेंट हुआ और पूरी उनकी सिचुएशन बदल गई। वो कोमा में चले गए और एक ख्याल उनके दिमाग में ही रह गए और एक दूसरे वर्ल्ड में वो, अ, ट्रैवल करने लगे 2 दिन तक और एक रियल लाइफ एक्सपीरियंस उन्होंने ये फील किया of many things which were not true in the real world whether where he actually lives. तो अब जो चीज़ें उन्होंने अपने माइंड में एक पैरेलल वर्ल्ड में जो फील किया वो कोई चीज़ सही नहीं थी, वो बिल्कुल ऑपोजिट थी या गलत थी जो एक्चुअली रियल लाइफ में एग्जिस्ट करता है उससे। तो कुछ भी, आप तो जब ड्रीम करते हो, आप तो जब कोई चीज़ इमेजिन करते हो तो आप कुछ भी इमेजिन कर सकते हो कि आप फ्लाई कर रहे हो, आप एरोप्लेन उड़ा रहे हो, आप कुछ भी फ्लाई कर, आप कुछ भी इमेजिन कर सकते हो। He noticed that the scenario was different and facts about history were different. So he had a passed a catastrophic experience. तो उसने बोला कि जो सिनेरियो था यानी कि जो सिचुएशन वो दिमाग में फील कर रहा था और एक्सपीरियंस कर रहा था वो बिल्कुल अलग है रियल लाइफ से। तो दैट मीन्स ये एक कैटास्ट्रोफिक एक्सपीरियंस उन्होंने फील किया क्योंकि जो सच्चाई थी वो बिल्कुल अलग थी उससे जो वो अपने दिमाग में सोच रहे थे। Gangadhar Pant could not help comparing the country he knew with what he was witnessing around him. तो गंगाधर पंत, अ, कंट्री को क्या कर रहा था, कंपेयर कर रहा था जो भी उसने देखा था, यानी कि जो रियलिटी में उसने हिंदुस्तान को, जो कंट्री को उसने देखा था और अपने पैरेलल वर्ल्ड में जिस कंट्री के बारे में उसने रीड कर रही थी बुक्स के बुक्स में और जो देख रहा था, उन दोनों कंट्रीज़ को, उन दोनों इंडिया को वो कंपेयर कर रहा था। तो Gangadhar Pant Gaitonde had witnessed different facts of history which were the decline of Marathas and British rule. But here in a different world, the reality was different.
Marathas had won the battle of Panipat and there was no slavery. तो यहाँ रियलिटी में क्या था? रियलिटी में ये था कि जो मराठास थे वो अफगान से हार गए थे और हारने के बाद ब्रिटिश रूल हो गया था इंडिया पे, जिसकी वजह से इंडिया स्लेव बन गया था ब्रिटिशर्स का, यानी कि गुलाम बन गया था। बट पैरेलल वर्ल्ड में उसने जो बुक्स में रीड किया उसमें ये था कि जो मराठास थे वो जीत गए थे अफगान से और उसके बाद ब्रिटिशर्स जो थे उनका कोई रोल नहीं था, मराठास ने ही पूरे हिंदुस्तान पर राज किया और ब्रिटिशर्स की कोई स्लेवरी के वो हिस्सेदारी नहीं बनी, मतलब कोई गुलामी नहीं करी, अम, इंडियंस ने। तो हुआ क्या? हुआ ये कि जो वा-, वाइट मैन कौन? वाइट मैन यानी कि ब्रिटिशर्स, तो उन्होंने अपने इमेजिनेशन में जो वर्ल्ड था ये उसमें देखा कि इंडिया तो गुलामी नहीं कर रहा और रियलिटी में तो इंडिया ने कितने 200 साल गुलामी करी, तो इस वजह से वो बहुत प्राउड फील होने लगे इंडिया को लेके, यानी इमेजिनरी वाले इंडिया को लेके, क्योंकि उस, अ, वर्ल्ड में उन-, उन्होंने कभी भी गुलामी नहीं करी और अपने पैरों पे खुद खड़ा होना सीखा। India was free and here people had self respect. यहाँ के लोगों में जो इमेजिनरी वर्ल्ड का जो इंडिया था उसमें लोगों में सेल्फ रिस्पेक्ट, आत्मसम्मान की फीलिंग थी। When he compared two different facts about the same country, he liked this different version of India more. तो जब उसने दोनों इंडियाज को कंपेयर किया तो उसको इमेजिनरी वर्ल्ड वाला इंडिया बहुत अच्छा लग रहा था। You need some interaction to cause a transition. Transition यानी कि चेंज, और इंटरैक्शन यहाँ इधर इंटरैक्शन का मतलब है यहाँ पे रीजन। तो यहाँ ये लाइंस जो है ये गंगाधर पंत ने गायतोंडे से ही बोली है, जब गायतोंडे उनसे क्वेश्चन पूछ रहे थे कि मैंने ये ट्रांजिशन किया क्यों, यानी एक वर्ल्ड से मैं दूसरे वर्ल्ड में गया क्यों, तो उन्होंने बोला कि आपको एक इंटरेक्शन, एक हमेशा रीज़न की ज़रूरत होती है ट्रांजिशन करने के लिए, यानी कि एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में ट्रैवल करने के लिए। तो professor Gaitonde before the collision with the truck was thinking about catastrophe theory and its role in the war. He was wondering what might happen if the result was different in the battle of Panipat. तो जब ट्रक में, ट्रक से उनका कोलिजन होने वाला था उस वक्त वो क्या सोच रहे थे about catastrophe theory and what are its implications on the battle of Panipat. और वो ये सोच रहे थे कि अगर बैटल ऑफ पानीपत जैसा एक्चुअली है वैसा नहीं होता और मराठा जीत जाते तो कैसा होता, सिचुएशन और सिनेरियो सब कैसा अलग होता। तो when he hit the truck the neurons of his brain made the transition. तो जब उनके ट्रक से एक्सीडेंट हुआ तो उनके ब्रेन के जो न्यूरॉन्स थे, यानी कि वो, अ, जो सेल्स होते हैं जो सिग्नल्स पहुंचाते हैं ब्रेन को नर्व्स पे और नर्व्स की ब्रेन तक का जो सिग्नल्स पहुंचाते हैं वो उन्होंने ट्रिगर कर दिया। उन्हीं की वजह से उनका ट्रांजिशन हुआ, क्योंकि ये जो ख्याल उनके दिमाग में थे वो कोमा के बाद भी उनके माइंड में रह गए, जिस वजह से वो एक डिफरेंट वर्ल्ड में चले गए। This was explained by Rajendra to the professor when he failed to understand why only he made the transition. तो ये एक्सप्लेनेशन राजेंद्र ने प्रोफेसर को तब दिया जब वो बार-बार उनसे पूछने लगे कि मैंने आखिर ये ट्रांजिशन किया क्यों, एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में गया क्यों और कैसे गया।
Discuss the following statements in groups and pairs. तो ये जो आप, ये जो सेम लाइंस है ये कहाँ लिखी हुई है, आपकी एनसीईआरटी की बुक्स में लिखी है और उसमें उन, उन्होंने कहा है कि आपको इन स्टेटमेंट्स को डिस्कस करना है और फॉर एंड अगेंस्ट बताना है इसके बारे में। यानी कि जो स्टेटमेंट लिखा है अगर आप फेवर कर रहे हो उस स्टेटमेंट को तो फॉर में लिखिए, और अगर आप इस स्टेटमेंट के अगेंस्ट हो, आपको इसके ऑपोजिट कुछ कहना है तो आपको अलग से बताना है। तो स्टेटमेंट है, अ सिंगल इवेंट में change the course of history of a nation. एक सिंगल इवेंट, एक छोटी सी घटना पूरी नेशन, पूरी कंट्री की हिस्ट्री को बदल सकता है। तो जो इसके फेवर में है वो फॉर में बोलेंगे, वो बोल सकते हैं a single event may change the course of history of a nation. In the case of the battle of Panipat when Marathas won the war, the course of history change and it led to the different shape of India. तो इन्होंने बोला कि जब एक छोटा सा चेंज हो गया, यानी कि मराठास हारने की बजाय जब जीत गए तो इंडिया का पूरा नक्शा ही बदल गया। नक्शा यानी कि इंडिया का जो पूरा सिनेरियो वो चेंज हो गया, क्योंकि जब मराठास जीते तब ब्रिटिशर्स ने राज नहीं किया, मराठास ने हिंदुस्तान पे राज किया, तो इंडिया जो थी वो स्लेव नहीं बनी, यानी कि वो क्या नहीं बनी, गुलाम नहीं बनी ब्रिटिशर्स का। ब्रिटिश रूल एंड हो गया था और इंडिया एक डेमोक्रेटिक नेशन बन गई थी, यानी कि यहाँ पे गवर्नमेंट आ गई थी। People no longer were slaves under the white man. India was self independent and had self respect. तो इंडिया की खुद की सेल्फ इंडिपेंडेंस थी और सेल्फ रिस्पेक्ट थी। तो ये तब हुआ कि अगर एक कोर्स चेंज हो गया, यानी कि छोटी सी घटना हिस्ट्री में चेंज हुई तो ऐसा हुआ, अगर नहीं होती तो कैसा होता। It is a matter of perspective that a single event may change the course of history of a nation as explained by Rajendra. तो जो इसके अगेंस्ट थे, जैसे राजेंद्र इस पॉइंट के अगेंस्ट था, तो उन्होंने क्या बोला कि ऐसा हो सकता है कि एक छोटा सा इवेंट जो चेंज हुआ है उससे ने, नेशन की पूरी हिस्ट्री बदले, but it is a catastrophic phenomenon that Battle of Panipat had two courses of history in two different worlds. Similarly, there may be different worlds having a different history at the same time. तो राजेंद्र ने जो इसके अगेंस्ट थे उन्होंने ये कहा कि ये कोई चेंज वेंज नहीं है, ये कैटास्ट्रोफ थ्योरी। उन्होंने साइंटिफिक पॉइंट्स और प्रूफ देके अपने पॉइंट को एक्सप्लेन किया और कहा कि ये कैटास्ट्रोफ थ्योरी की वजह से हुआ है और ऐसा हो सकता है कि अलग-अलग वर्ल्ड्स में अलग-अलग हिस्ट्री हो सकती है एक ही नेशन की, जस्ट बिकॉज ऑफ किसके, कैटास्ट्रोफ की वजह से। सेकंड आपका स्टेटमेंट है जिसके, जिसका आप फॉर एंड अगेंस्ट आपको बोलना है, वो है reality is what is directly experience through the senses. वो कह रहे हैं कि रियलिटी यानी सच्चाई वो है जो आप डायरेक्टली अपने सेंसेस से एक्सपीरियंस करते हो। सेंसेस यानी सेंस ऑर्गन, जैसे eyes, ears, nose, tongue, skin. तो बोला कि सच्चाई वही है जो आप अपने सेंसेस से एक्सपीरियंस करते हो। तो जो इनके फेवर में है वो क्या बोल रहे हैं, as Gangadhar Pant experience a different reality in the different world of for two days. He even brought back a torn off page of Bhakar book. He was experiencing different realities at, at the same time. तो हुआ क्या कि गंगाधर पंत ने एक डिफरेंट वर्ल्ड यानी वो पैरेलल वर्ल्ड को एक्सपीरियंस किया था।
और वो वहाँ से एविडेंस के तौर पे क्या लेके आया, एक भाकर बुक का एक फटा हुआ पेज। तो उन्होंने क्या बोला कि उसने एक डिफरेंट रियलिटी फेस करी थी, यानी कि जो रियलिटी है कि मराठास हार गए हैं, उसने वो फेस नहीं किया। उस पेज में पढ़ के उसने क्या फेस किया कि मराठास जीत गए, तो उसने एक डिफरेंट रियलिटी फेस करी। क्यों? क्योंकि उसकी आंखों ने, उसकी सेंस ऑर्गन जो उसकी आईज है, यही पढ़ा कि मराठास जीत गए हैं, तो उसको लगा ये रियलिटी है। We sense our reality with our taste buds, hearing, seeing, smelling and our sorry, it happened due to the lack of determinism of quantum theory and catastrophic theory. We sense our reality with our taste buds, hearing, seeing, smelling and a sense of touch. तो यहाँ पे वो ये बता रहे हैं कि जबकि रियलिटी ये नहीं है, रियलिटी ये होती है कि जो आप देखते हो, आप सुनते हो, आप बोलते हो, वो रियलिटी होती है। जैसे गंगाधर पंत ने जो देखा वो बिलीव कर दिया, वो मान लिया कि वो सच है। तो जो हम देखते हैं, जो हम टेस्ट करते हैं, जो हम सुनते हैं, जो हम स्मेल करते हैं और जो स्किन से हम जो फील करते हैं, जो टच होते हैं, वही रियलिटी होती है। तो जो चीज़ें जो लोग इसके फेवर में हैं वो फॉर में बोलेंगे। अब कुछ लोग इसके अगेंस्ट में होंगे तो वो क्या बोलेंगे, reality is not entitled to sense organs. वो ये बोलेंगे कि रियलिटी सिर्फ सेंस ऑर्गन्स पे ही नहीं सीमित है कि जो आप देख रहे हो, जो सुन रहे हो, जो बोल रहे हो, जो फील कर रहे हो, सिर्फ वो रियलिटी नहीं है। Electrons can move to any direction at any point of time. They don't have a definite path to travel. Even we can predict the direction of the fired bullet, but we cannot predict the same thing about electrons. तो यहाँ पे क्वांटम थ्योरी को एक्सप्लेन किया गया, यानी कि साइंटिफिक पॉइंट दिया गया है अपनी बात को प्रूव करने के लिए। बोला गया कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो अलग-अलग अपने स्टेट्स में होते हैं। एंड then क्या होता है, जब वो अलग स्टेट्स में होते हैं तो वो अलग-अलग स्टेट्स में ट्रैवल कर सकते हैं, यानी कि एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जा सकते हैं। लेकिन हम में से कोई ये चीज़ प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, ये चीज़ अनुमान नहीं लगा सकता कि वो कब चेंज होगा एक स्टेट में से दूसरे स्टेट में, या कितने एक, या वो कितनी अपना एनर्जी रिलीज़ करेगा। तो ये प्रिडिक्शन यहाँ हम ये ज़रूर प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि मैंने यहाँ से एक गोली चलाई तो जो मेरी बुलेट है वहाँ जाके इस डायरेक्शन में जाएगी या इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके मेरी बंदूक की गोली लगेगी। लेकिन प्रिडिक्शन हम इसका नहीं लगा सकते इलेक्ट्रॉन्स का कि इलेक्ट्रॉन्स किस, अ, स्टेट से किस स्टेट में कब जाएंगे कब आएंगे। हो सकता है एक स्टेट में तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, हो सकता है पाँच घंटे बाद वो दो ही रह जाएं उस स्टेट में क्योंकि एक दूसरी वाली स्टेट में ट्रैवल कर गया हो। तो इसकी प्रिडिक्शन नहीं लगती। तो ये चीज़ इन्होंने एक, अ, किससे समझाई है, क्वांटम थ्योरी के थ्रू समझाई है, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की बात करी गई है। ओके ओके, अब यहाँ पे छोटे वन लाइनर्स क्वेश्चंस है जो देखते हैं। In which language do you think Gangadhar Pant and Khan Sahib talk to each other? Which language did Gangadhar Pant use to talk to the English receptionist? तो आपको बताना है कि गंगाधर पंत ने खान साहिब जो कि उनके साथ ट्रैवल कर रहे थे ट्रेन में, उनसे किस लैंग्वेज में बात करी, और जो रिसेप्शनिस्ट जो फोर्ब्स की बिल्डिंग में थी उनसे किस लैंग्वेज में बात करी। तो ऑब्वियसली गंगाधर पंत एंड खान साहिब ने एक दूसरे से हिंदी में बात करी होगी, एंड क्योंकि इंग्लिश रिसेप्शनिस्ट थी, ब्रिटिशर थी, तो उससे उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज में बात करी।
In which language do you think Bhausaheb Bachi Bhakar was written? तो भाव साहेब बाची भाकर किस लैंग्वेज में रिटन थी, किस लैंग्वेज में लिखी थी? वो मराठी लैंग्वेज में लिखी थी, क्योंकि वो उसमें सारे बैटल्स जो मराठी, मराठियों ने लड़े हैं आज तक, युद्ध लड़े हैं, वो सब मेंशन थे, तो इसीलिए वो मराठी लैंग्वेज में थी। There is mention of three communities in the story, the Marathas, the Mughals and the Anglo Indians. पूरी स्टोरी में तीन कम्युनिटीज़ के बारे में बता गया, बताया गया कि मराठास थे, मुगल्स थे और एंग्लो इंडियंस थे। एंग्लो इंडियंस यानी कि वो ब्रिटिशर्स जो इंडिया में जॉब करते हैं। तो which language do you think they used within their communities and while speaking to other groups? तो आपको बताना है कि ये ग्रुप्स एक दूसरे से जब बात करते होंगे तो किस लैंग्वेज में बात करते होंगे और आपस में अपने ही ग्रुप में जब बात करते हैं तो किस लैंग्वेज में बात करते हैं। तो मुस्लिम्स जो होते होंगे वो आपस में उर्दू बात करते होंगे, मराठास जो थे वो मराठी बोलते होंगे और एंग्लो इंडियंस जो थे वो इंग्लिश में बात करते होंगे। और आपस में जब एक दूसरे से कन्वर्स करते होंगे तो मेरे ख्याल से इंग्लिश ही यूज़ करते होंगे या हिंदी, जो थोड़ा बहुत उनकी साइन लैंग्वेज, साइंस से भी अपना कुछ कन-, अ, कम्युनिकेट करने की कोशिश करते होंगे। So children, with this we come to an end to the summary of this chapter and important questions of the, uh, chapter. और आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन Magnet Brains आपके घर तक पहुंचा रहा है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बोले तो मुफ्त, मुफ्त और मुफ्त। सो, तब तक के लिए स्टे ट्यून क्योंकि आगे नेक्स्ट वीडियोस में हम और भी अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग चैप्टर्स करेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care.